नमस्ते मैं डिम्पल शर्मा आज 2 मई 2019 दिन गुरुवार आज हम आपसे बात करेंगे अगर आपको अनिंदरा की प्रॉबलम है या रात को सोते समय आप बिना दवाई लिये नहीं नींद आती है तो उस समस्या से आप कैसे निजात पा सकते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा वो हम आपको बताते हैं इसके लिए आपको तांबे के किसी पात्र में जल भर कर शयन कक्ष में रखें उसके उपर किसी पात्र में खुला नमक रखें या तो आप तांबे का लोटा ले सकते हैं उसमें जल भर के रखतीजिए उपर से एक प्लेट ढ़ाग दीजिए और उसके उपर आप नमक रख दीजिए उसके बाद क्या करना है एक सफेद पेपर पर कपूर की टिकिया रखें उसके बाद एक और कपूर की टिकिया ले और उसको शयनकक्ष में चला दें सोते समय गायतरी मंत्र का जाप करें ओम नमस्षिवाय का जाप करें ओम शान्ती नाथाय नमह मंत्र का जाप करें श्रद्धा के नुसार इन तीनों मंत्रों में से आप कोई भी एक मंत्र का जाप कर सकते हैं इसके लिए कोई specific गिंती नहीं है आप जब लेते हैं उस समय आप जाप करें और उसके बाद आप देखेंगे जाप करते करते आपको नीद आजाएगी और आपको पता ही नहीं चलेगा सुबे जब आप उठते हैं उस समय जो आपने पात्र में जल भरके रखा था उसको बाहर पौधों में डाल दे और नमक जो वहाँ पे आपने एक और पात्र में रखा था उसको आप पानी में बहा दे इसके अलावा कपूर जो एक एक्स्ट्रा रखा हुआ था आपने उसको शहिन कक्ष में ही रहने दे और जब वो कपूर उड़ जाए तो वहाँ पे दूसरी कपूर की टिक्या आप रख दीजिए इस उपाय को आपको 21 दिन तक लगातार करने है अगर कोई व्यक्ति नीन की गोली लेता है तो उसके लिए इस उपाय को 45 देज 45 दिन तक करना है नीन आप देखेंगे नीन आने लगेगी और धीरे धीरे आप अगर दवाई लेते हैं तो वो दवाई भी आपके छूट जाएगी जब आपकी नीन की समस्या समाप्त हो जाए उसके बाद किसी 5, 7 या 11 दरिद्रों को भोजन अपने बना के अवश्य कराएं अगर आप श्रद्धा पूर्वक इस उपाय को करेंगे तो आपको जरूर फाइदा होगा ये तो हो गए थे हमारे उपाये अब हम बात करेंगे आपके दैनिक राशी फल की देखें आज मेश राशी के लिए क्या है हम हमारे इन कार्ट्स में हमारे तारे क्या बोल रहे है मेश राशी के लिए क्या स्पेशल लेके आए हैं मेश राशी वालो आज तो आपका दिन बहुत अच्छा गुजरने वाला है जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी शाम होते होते पारिवारिक स्थितिया थोड़ी गड़ बड़ा सकती है तो धहरे से काम ले शुब रंग आपके लिए औरेंज भाग गे साथ देगा 75% विशब राशी वाले देखें आज आपके लिए हमारे काच क्या बोल रहे हैं विशब राशी वाले आज कहीं न कहीं आप ओवर रूल करने की कोशिश कर रहे आपको ऐसा लगता है मैं जो बोलूं बहुत सही है और सब वही बात माने मगर ऐसा नहीं होता है उसकी बज़े से आपको थोड़ा प्रॉबलम फेस करना पड़ सकता है सेयत का खास खयाल रखिए शुब रंग आपके लिए पिंक भाग के साथ देगा 50% मिथुन राशी वाले देखें आज आपके लिए हमाई कार्च क्या लेके आए है मिथुन राशी वाले हो आज आपको थोड़ी सतर्ता बरतनी होगी आपके कार्यों में अर्चने पैदा हो सकती है यहां की तक की कोई बाहर वाला आपको प्राब्लम में डालने की योजना भी बना रहा हो सकता है तो उस चीज का खास खयाल रखनी अपनी गुपत चीजें किसी से शेयर न करें तो आपके लिए बहतर होगा नहीं तो आपको सामाजिक तोर पे थोड़ी अर्चनों का सामना करना पड़ सकता है शुपरंग आपके लिए क्रीम भागे सात देगा 50% करकराशी वाले देखें आज आपके लिए क्या है करकराशी वाले आज कहीं न कहीं मिला जुला फल आपको मिलने वाला है कहीं खुशी तो कहीं गम आपको family wise देखा जाए तो आपका दिन बहुत अच्छा गुजरने वाला है business में थोड़ा सा आपके rivals की वज़े से आपको problem face करनी पड़ सकती है शुबरंग आपके लिए पीला भागे साथ देगा 60% सीहन राशी वाले देखें आज आपके लिए क्या है सीहन राशी वाले गाड़ी चलाते समय specially खास खयाल रखें business wise अगर हम देखें तो आपका business प्रगरती की और जाता हुआ नजर आ रहा है पारिवारिक स्थितिया और बहतर नजर आरी सामाजिक शेतर में आपकी ख्याती और बढ़ने वाली है शुबरंग आपके लिए वाइट भाग्य साथ देगा 70% कन्या राशी वाले देखें आज आपके लिए हमाए काज क्या लेके आए हैं कन्या राशी वाले आज हो सकता है आपको कोई पुरानी बिमारी उभर के आ सकती है तो बेटर है कि आप कोई second opinion ले तो आपके लिए बहुत बहतर साबित होगा पारिवारिक स्थितियां में थोड़ी डगमगाई हुई नजर आ रही है आज ये हो सकता है आपके family members कोई lady आपको rule करने की कोशिश कर सकती है पारिवारिक स्थितियों में उतार चड़ाव दिख रहा है business wise अगर हम देखा जाए तो आज आपका दिन बहुत शुब बीतने वाला है शुब रंग आपके लिए वाइद भाग के साथ देगा 55% तुला राशी वाले देखें आज आपके लिए हमारे काट्स क्या बोल रहे है तुला राशी वाले आज आपकी मन चाही मुराद पूरी होती हुई नजर आ रही है अगर आपने कुछ अपने business के लिए सोचा हुआ है या कुछ ventures के आप इंधजार कर रहे थे तो आज वो आपका पूरी स्थितिया clear हो जाएंगी और आपको सफलता जरूर मिलेगी परिवार में बड़े बुज़ूर्गों का आशिरवात बना रहेगा लेकिन उनकी सेहत का खास खयाल रखिये उसमें थोड़ी अर्चने पैदा हो सकती है यहां तक की बच्चों को लेके भी थोड़ी समस्याए नजर आ रही है तो थोड़ा अपने गुसे पे काबू रखें तो आपके लिए अच्छा रहोगा शुब रंग आपके लिए light blue भागे साथ देगा 65% ब्रिश्चिक राशी वाले देखें आज आपके लिए हमाई काच क्या लेके आए हैं ब्रिश्चिक राशी वाले आज अगर आप पार्टनर्शिप में जाना चाहते हैं या पार्टनर्शिप की काम करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपका बेहतरीन साबित होने वाला है परिवार को लेके थोड़े आप असमंजस में हैं कार्य करना चाहते हैं जो पूरे नहीं हो पा रहे हैं यहां तक की आप मकान को लेके थोड़ी समस्याई फेस कर रहे हैं तो इन फ्यूचर देखा जाए तो बहुत अच्छा साबित होगा आपके लिए बच्चों के स्थितियां बहुत बहुत बहुतर नजर आ रही है अगर जौब चींज करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय चल रहा है शुबरंग आपके लिए ब्राउन भाग के साथ देगा 85% धनू राशी वाले देखें आज आपके लिए हमारे काच क्या लेखे आए हैं धनू राशी वाले आज आप जिस कार में भी हाट डालेंगे आपको सफलता मिलने वाली है जो कारे आप बहुत टाइम से पेंडिंग चल रहे थे वो भी आज आपके पूर्ण होते नजर आ रहे हैं फैमिली वाइस देखें तो आज का दिन आपका बहतरीन साबित होने वाला है बच्चों के लिए देखें तो आपकी स्थितियां और बहतर नजर आ रही है कहीं सामाजिक तोर पे थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रियेट हो सकता है उसका खास खयाल रखें शुबरंग आपके लिए पीला भागे साथ देगा 85% मकर राशी वाले देखें आज आपके लिए क्या है मकर राशी वाले इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं आज का दिन बेहतरीन साबित होने वाला है आपके लिए पारिवारिक स्थितियों को देखें तो आज कोई ऐसा डिसीजन न लें जिसकी वज़े से आपको पश्टाना पड़ें उस चीज का खास खयाल रखेंगा शुबरंग आपके लिए बैंगनी भागय साथ देगा 55% कुमभराशी वाले देखें आज आपके लिए हमाएक आज क्या बोल रहे हैं कुमभराशी वाले आपके आज सितारे बदलते हुए नजर आ रहे हैं समय जो इतना परिशानी भरा चल रहा था पिछले कई दिनों से आज आप उससे काफी राहत महसूस करेंगे और यहां तक की आपको हेल्थ वाइस जो इशूस चल रहे थे उससे भी आपको निजात मिलेगी शुबरंग आपके लिए हरा भागय साथ देगा 85% तक मीन राशी वाले अज आपके लिए क्या है मीन राशी वाले कुछ ऐसा करना चाहते हैं दुनिया को दिखा देना चाहते हैं कि आप भी कुछ है मगर उसके लिए अभी समय है तो बेटर है थोड़ा अध्यात्मिकी और मुड़े तो आपके लिए अच्छा होगा जल्दबाजी में कोई भी गलत कारी ना करें तो अच्छा है और किसी के बहकावे में ना आए उस चीज़ का खास खयाल रखे शुपरंग आपके लिए पीला भागे साथ देगा 55% ये तो हो गए आपके तैनिक राशिफल आज की सला अगर आपको पेट संबंदी समस्याएं रहती है या आप डाइबिटीज के शिकार है तो अगर आप गुरु वार के दिन पीला धागा अपने राइट हैंड में बांदेंगे और इसको 21 दिन तक बंदे रहन देंगे आपकी समस्याओं से आपको धीरे धीरे चुटकारा मिलने लग गया है अगमगर विश्वास पूर्वक करिएगा तो ही आपको लाब मिलेगा खुश रहिए अपना खयाल रखिए नमस्ते कल फिर इसी समय मुलाकात होगी